जीतेगी।
सीएम कौन होगा?
देखो, मुझे लगता है कि सीएम कौन होगा ये जनता डिसाइड करेगी। यहाँ पर Mahayuti में सीएम को लेकर कभी भी किसी ने, Mahayuti के जो हमारे नेता है, वहाँ पर किसी ने कहा नहीं कि मुझे सीएम का फेस बनाओ। आप MahaVikasAghadi में देखोगे तो रोज एक जन उठ के बोल रहा है मुझे सीएम का फेस डिक्लेयर कीजिए। तो इनको लोगों से कुछ लेना देना नहीं है, इनको सत्ता से लेना देना है, खुद के बारे में इनको पड़ी है। तो मुझे लगता है कि लोग आज बहुत सक्षम हैं, लोग डिसाइड करेंगे कि आने वाले समय में कौन जो है इस maharashtra का नेतृत्व करेगा।
आप भी युवा नेता, आदित्य ठाकरे भी युवा नेता, लेकिन अब इंटरेस्टिंग दिख रहा है, इधर मिलिंद देवड़ा है, इधर आदित्य ठाकरे है, सब दावा ठोक रहे हैं। राज ठाकरे पर बहुत सारे अलग-अलग बयान हो रहे हैं, काफी कुछ चल रहा है पॉलिटिक्स में। आपका क्या कहना है पॉलिटिकल?
इलेक्शन है तो पॉलिटिक्स चलता रहेगा, लेकिन वो सीट जो है वर्ली, ये वर्ली सीट पे हमारे राज्यसभा के एमपी मिलिंद देवरा जी खड़े हैं।
हम्म। हम्म।
हमें पूरा कॉन्फिडेंस है कि मिलिंद जी, जिन्होंने इस राज्य लोकसभा का दो बार नेतृत्व किया है, दस साल तक वो यहाँ से एमपी रहे हैं, मंत्री रहे हैं, वर्ली की समस्याओं के बारे में उनको पूरी तरीके से जानकारी है। और जो एमएलए यहाँ पर चुन के आए, एक ही बार चुन के आए पहली बार, और उनके बारे में एंटी इनकम्बेंसी बहुत बड़े पैमाने पर है, क्योंकि उन्होंने एक रिकॉर्ड कायम किया है कि उनका एक भी ऑफिस उस चुनाव क्षेत्र में नहीं है। तो अगर आप ढूंढने जाओगे लोक प्रतिनिधि पूरे भारत में, तो आपको एक क्षेत्र ऐसा मिलेगा कि जहाँ पर लोक प्रतिनिधि का ऑफिस वहाँ पर नहीं है। आ, वहाँ पर वो सिर्फ आ, कुछ गणपति नवरात्रि उत्सव हो तभी सिर्फ दिखते हैं। लोगों की समस्या जहाँ पर हाउसिंग की बहुत बड़े पैमाने पर है, वो हाउसिंग की समस्या हमने छुड़ाई। बीडीडी चाल का विषय हो, पीएमजीपी के इमारतों का विषय हो, और उसी के साथ में रीडेवलपमेंट का विषय है। बहुत सारे विषय हमारी सरकार आने के बाद वहाँ पर ठेठ लोगों को हम लोग ने राहत दी। कोलीवाड़ा का विषय था बहुत बड़ा, एक स्पैन वाइडनिंग का, वो हमने किया। तो ये सब समस्याएं थी जिनका निराकरण जो है वो सिटिंग एमएलए को करना जरूरी था, उन्होंने नहीं किया। लोग हमारे पास आए, दो साल में हम लोग ने किया। अब लोगों का विश्वास हम पर बढ़ा है। और मिलिंद जी जो खुद वहाँ से सांसद रहे हैं, तो उनको सारी समस्याओं का पूरी तरीके से ज्ञान है, तो वो इस वर्ली को अच्छी तरीके से न्याय दे पाएंगे, ये हम समझते हैं।